हेलो यार गाइस, कैसे हो आप सब लोग। आज हम बात करेंगे कोलकाता वर्सेस हैदराबाद की dream11 की टीम। तो गाइस यार ये मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाएगा और यहाँ बारिश की संभावना है नहीं। काफ़ी दिनों से बारिश आ रही है, इसलिए मैच धुल रहा है और आज मैं कह रहा हूँ बारिश की संभावना है नहीं और आज हम बनाएंगे अपनी टीम। तो गाइस यार किस खिलाड़ी को ड्रॉप करना है और किस खिलाड़ी को लेकर चलना है, ये सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। तो कोलकाता नाइट राइडर की तरफ से आर गुरबाज और सुनील नारायण ओपनिंग के लिए आएंगे, तो इनको हम दोनों को लेकर चलते हैं। एक मिनट, सुनील नारायण को एंड एस कल्सन को ले लेंगे क्योंकि ये चौथे पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने के लिए आते हैं और बैटिंग में भी पॉइंट दे सकते हैं और विकेट कीपरिंग में भी एक दो कैच लेकर हमें बारह सौ बीस पॉइंट दे सकते हैं। और ट्राई साइड को तो हमें लेकर चलना है, क्यों ऐसा है कि मतलब कभी चलना हो तो ये चल जाता है और नहीं चलना हो तो नहीं चलता है, यही है। और मैं आज कह रहा हूँ कि आज ट्राई साइड चलेगा, ये मेरा prediction है। तो ऑलराउंडर में देखें तो अभिषेक शर्मा है, आंद्रे रसल है। आंद्रे रसल की बैटिंग अब ऊपर आने वाली लगी है। चौथे पाँचवें नंबर पर आंद्रे रसल की बैटिंग आती है क्योंकि कोई सुनील नारायण के साथ फ्लिप साइड नहीं रहे और टीम काफ़ी थोड़ी कमज़ोर हो गई है, इसलिए आंद्रे रसल को काफ़ी ऊपर बैटिंग देते हैं ये। और बॉलर को तो आपको क्या कहे, Bhuvneshwar Kumar, Mitchell Starc, Harshit Rana, T Natarajan, V Chakravarthy, ये पांच बॉलर बहुत ही तेज़ है। अब लाइन देखते हैं हम, ये देखिए गाइस ये लाइन है। तो हमें इनमें से एक बॉलर को ड्रॉप करना होगा। आ, नहीं नहीं मिचेल स्टार्क को ड्रॉप करते हैं और यहाँ वेंकटेश अय्यर को ले लेते हैं। और इधर से हम नहीं ड्रॉप नहीं करेंगे हम। तो ऑलराउंडर है तीन हमारे और ट्राइस हेड है, वेंकटेश अय्यर है एंड are Gurbaz है, एस कल्सन है। नेक्स्ट पर क्लिक किया हमने और अब बात आती है कैप्टन और वाइस कैप्टन। जी हाँ गाइस, तो कैप्टन आपको पता है सुनील नारायण को लोग कैप्टन कर रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है छियालीस परसेंट, इसलिए हमें सुनील नारायण को और ट्राइस हेड को कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं करना है। मैं कह रहा हूँ उसको आपने कैप्टन वाइस कैप्टन कर दिया तो आपकी अच्छी रैंक आएगी, ये मैं कह रहा हूँ। तो हमें कैप्टन करना है गुरबाज को, ये तो मैं लिख के दे देता हूँ क्योंकि ये बंदा आज खेलेगा, अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। और वाइस कैप्टन की बात करें तो वो है अभिषेक शर्मा जी। जी हाँ गाइस, अभिषेक शर्मा और आर गुरबाज को कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, टीम को सेव कर देना है, ठीक है।